Hello guys, welcome to ten D G dot com and I am Varsha. और आज के इस video में हम लोग बेस्ट प्लान देखेंगे चौरासी डेज़ की validity के साथ jio, airtel एंड Vodafone तीनों में। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं so please consider subscribing and also press the bell icon ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। सो गाइस, चौरासी डेज़ की validity वाला जो प्लान होता है वो मुझे इसलिए अच्छा लगता है क्योंकि एक बार आपने रिचार्ज कर लिया तो आप कुछ टाइम के लिए फ्री हो जाते हैं। वन दूसरा ये कि आपने मान लीजिए बहुत लंबा रिचार्ज कर लिया, ईयरली रिचार्ज कर लिया और नए नए ऑफर्स, नए नए प्लान मार्केट में आते रहते हैं, फिर आप सोचते हैं अरे मेरा तो ईयरली रिचार्ज चल रहा है, अभी मैं इसको बीच में कैसे रिचार्ज करूं। सो चौरासी डेज़ वाला प्लान रिचार्ज कीजिए, आपको फील भी नहीं होता कि आपको मंथ में हर महीने रिचार्ज करना है एंड उसके बाद अगर कोई नया ऑफर आता है तो आप स्विच भी कर सकते हैं। सो, अभी शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर तीन प्लान्स चूज किए, one plan from each network. ये प्लान्स काफ़ी सिमिलर हैं, validity भी सेम है ताकि अच्छे से कंपैरिजन हो सके किस नेटवर्क में क्या ज़्यादा अच्छा मिलता है या किस में क्या क्या मिलता है। सो, airtel से शुरू करते हैं। airtel का प्लान है rupees six hundred and ninety eight का। इस प्लान में आपको टू जी बी डेटा मिलेगा डेली, हाई स्पीड डेटा मिलेगा, उसके साथ अनलिमिटेड कॉलिंग मिलेगी, किसी भी नेटवर्क पे आप फ्री कॉल कर सकते हैं, hundred S M S per day मिलेगा और इसके अलावा आपको airtel एक्सट्रीम का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, विंक म्यूजिक का सब्सक्रिप्शन मिलेगा, एक्सेस टू हेलो ट्यून्स मिलेगा with unlimited song changes. So ये सारा कुछ रुपीज़ सिक्स नाइन्टी एट के प्लान में इंक्लूडेड है। अब बात करते हैं Vodafone के रुपीज़ सिक्स हंड्रेड नाइन्टी nine के प्लान के बारे में। इसमें भी आपको चौरासी डेज़ की validity मिलती है, उसके साथ डबल डेटा ऑफर चल रहा है Vodafone में, इसलिए आपको टू प्लस टू यानी कि four G B high speed data daily मिलता है, hundred S M S per day मिलते हैं एंड आपको अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है, किसी भी नेटवर्क पे आप फ्री कॉल कर सकते हैं, जी फाइव का ईयरली सब्सक्रिप्शन मिलता है। सो, ये सारा कुछ Vodafone के सिक्स हंड्रेड नाइन्टी नाइन के प्लान में इंक्लूडेड है। सो, अब बात करते हैं jio के rupees five double nine value के प्लान के बारे में। इसमें भी आपको चौरासी डेज़ की validity मिलती है। अब सुनने में ऐसा लग रहा है कि Vodafone से सौ रुपये सस्ता है ये प्लान है, बट यहाँ पर आपको फोर जी बी डेटा नहीं मिलेगा डेली, यहाँ पर आपको to G B data daily मिलेगा एंड अनलिमिटेड कॉलिंग आपको नहीं मिलेगी। अनलिमिटेड कॉलिंग आपको सिर्फ jio टू jio नंबर पर मिलेगी। उसके अलावा अदर नंबर पर कॉल करने के लिए आपको सिर्फ थ्री थाउजेंड मिनट्स मिलेंगे monthly, hundred S M S per day मिलेंगे। साथ साथ आपको jio टीवी का एक्सेस मिलेगा, jio सावन जैसे ऐप्स, ये सब बंडल्ड आता है इसके साथ, इस प्लान के साथ। तो रुपीज़ फाइव नाइन्टी नाइन के jio प्लान में आपको ये सब मिलेगा। सो फाइनली अब हमें डिसाइड करना है अगर कि कौन सा बेस्ट प्लान है। ऑनेस्टली मैं बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो चुकी हूँ क्योंकि सिक्स नाइन्टी एट का airtel का प्लान है, सिक्स नाइन्टी नाइन का Vodafone का प्लान है, रुपीज़ फाइव हंड्रेड नाइन्टी nine का jio का प्लान है। ऐसे देखने में ऐसा लगता है कि प्राइस वाइज तो jio अच्छा है, eighty four days की वैलिडिटी मिलती है और साथ में आपको टू जी बी डेटा मिलता है जो कि airtel में मिल रहा है। अगर आप Vodafone को देखें तो फिर उसमें आपको फोर जी बी डेटा मिलता है पर डे, तो वहाँ पर Vodafone आगे आ जाता है। तो मुझे ऐसा लगता है कि अगर अपने में देखें तो सारे प्लान्स बेस्ट हैं। इनमें जिस भी कंपनी के आप सब्सक्राइबर हैं तो आप इसमें से कोई भी प्लान के लिए जा सकते हैं। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपको कौन सा प्लान सबसे ज़्यादा सही लगा। अगर आप अपना jio का या Vodafone का या airtel का prepaid SIM ऑर्डर करना चाहते हैं सो ऑर्डर करने के लिए आपको टेन डिजी डॉट कॉम पर जाना है और वहां जाकर अपना ऑर्डर प्लेस करना है। ऑर्डर प्लेस करने के लिए लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उस पर जाइए, क्लिक करिए और अपना ऑर्डर प्लेस करिए। टेन डिजी की साइट पर आपको जो भी रिचार्ज प्लान्स दिख रहे हैं वो सिर्फ एफ आर सी प्लान्स हैं, यानी कि फर्स्ट रिचार्ज प्लान जो आप न्यू सिम कनेक्शन के साथ लेते हैं। कोई भी और रिचार्ज करने के लिए आप रजिस्टर्ड वेंडर के ऑनलाइन पोर्टल से रिचार्ज कर सकते हैं। सो गाइज, आज के वीडियो में इतना ही। मैं फिर से आऊँगी कोई इंटरेस्टिंग सा या इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेकर। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए and don't forget to subscribe to ten digi dot com, क्योंकि सब्सक्राइब करना तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है ताकि आप कोई भी वीडियो या कोई भी अपडेट मिस ना करें। Till then take care and stay safe guys. Thank you so much. Bye.